मैं एवास के Eyelash के बारे में बताना चाहूँगी। ये Eyelash Extansion है जिसके अंदर अभी हम टेप यूज़ कर रहे हैं, जो नीचे के Eyelash को ऊपर के Eyelash से सेपरेट करते हैं। जब ये टेप निकालते हैं तो नीचे की Eyelash जो है, जो हेयर्स हैं वो निकलते नहीं हैं। ये एक ख़ास किस्म का टेप है। आप देख रहे हैं कि Eyelash को मैं सेपरेट कर रही हूँ। अब हम इसके ऊपर परमानेंट Eyelash लगाएंगे और परमानेंट Eyelash जो है वो अलग-अलग साइज़ में आते हैं। आप देख रहे हैं कि उनके खुद के Eyelash बहुत छोटे हैं। मैं थोड़ा सा ग्लू लगा रही हूँ। आप देखिए बहुत ही कम ग्लू ले रही हूँ। उसके एक ये स्पेशल किस्म का स्टोन आता है जिसके ऊपर हम ये ग्लू लगाते हैं। ये Eyelash छोटी और बड़ी साइज़ में आते हैं। ये Eyelash हमारे पास नाइन एम एम और ट्वेल्व एम एम के हैं। ये Eyelash नेचुरल Eyelash हैं जिसमें आप देख रहे हैं काफ़ी सारे हेयर हैं। ये Eyelash लगाने से Eyelash में एकदम से ग्रोथ आ जाता है और पूरी भरी भरी लगती हैं। Eyelash को मैं ग्लू में डिप कर रही हूँ और मैं अभी आइज़ के ऊपर जो हेयर है, जो Eyelash है, उनको सेपरेट करके और उनके ऊपर मैं लगा रही हूँ। आप देख रहे हैं कि एक के बाद एक मैं ये हर एक अलग-अलग इंडिविजुअल Eyelash को लेके मैं बाल को सेपरेट करके और Eyelash को इंडिविजुअल लैश के ऊपर लगा रही हूँ। एवास के Eyelash आप कोई ब्राइड को लगा सकते हैं। ब्राइड के लिए तीन चार दिन का जब फंक्शन होता है तो पहले ही दिन से लगाने से ये पाँच से दस दिन तक रहता है। कई बार ये पंद्रह दिन तक भी रहता है। साइड के लोगों को भी आप लगा सकते हो, जैसे उनकी बहन है, सिस्टर्स हैं, मदर है, सबको ये तरह के Eyelash लगा सकते हो। एवास के Eyelash है वो बहुत ही नेचुरल है। लगाने का तरीका सीखने के लिए आप एवास एकेडमी में फ़ोन कर सकते हैं। हमारा फ़ोन नंबर है nine seven one two nine six three six seven three. I repeat the number nine seven one two nine six three six seven three. हमारी वेबसाइट है W W dot Avas cosmetics dot com. उसके ऊपर आप फ़ोन करके भी आप अपना ऑर्डर लिखा सकते हैं। ये Eyelash सीखने के लिए आप हमारी एकेडमी पे भी आ सकते हैं। आप देख रहे हैं कि मैं Eyelash बहुत ही इंडिविजुअली लगा रही हूँ और पास-पास में नहीं लगा रही हूँ, थोड़ी थोड़े डिस्टेंस में लगा रही हूँ। फिर बीच की जगह है मैं उसको भी भर रही हूँ। ये Eyelash काफ़ी लंबे अरसे तक चलते हैं। इनके ऊपर एक स्पेशल किस्म का मस्करा आता है जो एवास के पास है, वो मस्करा ही लगाना चाहिए। अगर आप और कोई मस्करा लगाएंगे जिसके अंदर ऑयल वगैरह होता है तो ये Eyelash जल्दी से निकल जाएंगे। Eyelash लगाने के बाद उसको स्पेशल ट्रीटमेंट देना पड़ता है। जैसे आप कार में जा रहे हैं, आपकी विंडो ओपन है तो आप ग्लासेस पहने ताकि हवा से Eyelash निकले नहीं। अगर तेज़ हवा चलती है तो Eyelash का जो जड़ है वो वीक हो जाता है और Eyelash निकल जाने की संभावना रहती है। Eyelash अगर आपने लगाए हैं और आप आई आपने आई शेडो लगाया है तो वो निकालने के लिए एवास का वाटर बेस मेकअप रिमूवर आता है, आप उसी से ही निकालें। अगर आप इसके अंदर क्रीम बेस रिमूवर लगाएंगे तो शायद Eyelash वीक हो जाएंगे। ये Eyelash आप आम तौर पे भी लगा सकते हैं जिनके Eyelash बहुत ही छोटे हैं, जिनके Eyelash बहुत ही कम हैं, क्योंकि ये Eyelash लगाने से कोई साइड इफ़ेक्ट है नहीं। ये Eyelash निकालने निकालने के लिए आपको स्पेशल तरह का Eyelash रिमूवर आता है जो ग्लू को मेल्ट करता है। एवास के पास ये Eyelash रिमूवर भी है जो जब भी आप क्लाइंट का ये Eyelash लगाते हैं तो उनको आप ये साथ में दे सकते हैं। Eyelash.